Hello guys, welcome back to our YouTube channel Bestan guide. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं देश के सबसे दो बड़े सरकारी बैंकों के बारे में। जी हां, हम बात करने वाले हैं पंजाब नेशनल बैंक और स्टेट बैंक के बारे में। गाइस दोनों में से कौन सा बैंक है सबसे बेहतर और आपको इस दोनों में से किस बैंक में अकाउंट खुलवाना चाहिए। तो गाइस यहाँ पे हम 5 टॉपिक के ऊपर बात करेंगे जिससे आप ये कंफर्म हो जाएंगे कि कौन बैंक है सबसे बढ़िया। तो गाइस यहाँ पे हम 5 टॉपिक को लेने वाले हैं। सबसे पहला जो टॉपिक है वो है बैंक ओवरव्यू के बारे में। गाइस यहाँ पे बैंक की कितनी बड़ी सर्कल है, क्या क्या आपको फैसिलिटी देती है। दूसरी यहाँ पे टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि क्या इस दोनों बैंक में अगर आप पैसे रखते हैं तो ये सेफ है और कौन बैंक में सबसे ज़्यादा आपका पैसा सेफ है। तीसरी बात यहाँ पे करेंगे कि आप जो ये पैसे अपने अकाउंट में रखेंगे उसके साथ बैंक आपको कितनी परसेंट का इंटरेस्ट रेट देगी। और यहाँ पे हम चौथे टॉपिक की बात करेंगे कस्टमर रिव्यू के बारे में। ये जो टॉपिक है बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि बैंक आपको कैसा अपनी कस्टमर सपोर्ट देती है। और यहाँ पे जो गाइस पांचवी और आखिरी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि आप जिस भी एक बैंक में अकाउंट खुलवाते हैं यहाँ पे आपको मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट और साथ ही यहाँ पे आपकी हिडन चार्जेस इस बैंक में कितनी लगती है। तो इन्हीं पांचों टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे और फाइनल में आपको बताएंगे और आप खुद से भी जस्टिफाई कर लेंगे कि इस दोनों बैंक में सबसे बेस्ट बैंक कौन सा है। ये जो वीडियो है मैं कमेंट के ऊपर बना रहा हूँ। यहाँ पे हमें एक कमेंट मिला जिसमें हमसे पूछा गया था कि इस दोनों बैंक में हम किस बैंक में अकाउंट खुलवाएं और कौन है बैंक सबसे बेस्ट। तो गाइस चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले टॉपिक के ऊपर बात करते हैं कि बैंक ओवरव्यू और बैंक का सर्कल कितना बड़ा है, साथ ही बैंक आपको क्या क्या फैसिलिटी देता है। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं पंजाब नेशनल बैंक के बारे में। पंजाब नेशनल बैंक की बात करें तो यहाँ पे आपको इंटरनेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग, यहाँ पे गाइस अगर बात करें तो आपको इंस्टेंट अकाउंट ओपनिंग की फैसिलिटी नहीं मिलती है। अगर आप PNB में चाहे घर बैठे बिना बैंक जाए अकाउंट ओपन करना तो यहाँ पे ये पॉसिबल नहीं है। वहीं गाइस अगर हम बात करें तो यहाँ पे PNB की टोटल ब्रांचेस इंडिया में 13,000 के अप्रॉक्स है। अगर गाइस इसकी ATM की बात करें तो इंडिया में इसकी टोटल ATM 13,000 के अप्रॉक्स है। और यहाँ पे गाइस सबसे बड़ी बात, अगर आप इस बैंक में क्रेडिट कार्ड लेना चाहें तो आपको ऑनलाइन अप्लाई का कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा, इसके लिए आपको ब्रांच जाना होगा। और यहाँ पे आपको क्रेडिट कार्ड अगर यूँ कहें तो बड़ा आसानी से नहीं मिल पाएगा। और यहाँ पे गाइस जो आखिरी टॉपिक है वो है यहाँ पे गाइस आपको इस बैंक में क्या कोई ऑफर मिलेगा। अगर आप कहीं पे भी शॉपिंग वगैरह करते हो तो यहाँ पे आपको डिस्काउंट वगैरह मिलेगा, कोई रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। तो ऐसा नहीं है, PNB में आपको कोई रिवार्ड पॉइंट और ना ही यहाँ पे कोई आपको डिस्काउंट मिलेगा। वहीं गाइस अगर हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को ले तो यहाँ पे गाइस आपको इंटरनेट बैंकिंग साथ ही मोबाइल बैंकिंग, अगर गाइस दोनों के इंटरनेट बैंकिंग में कंपेयर करें तो यहाँ पे आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के इंटरनेट बैंकिंग में ज़्यादा सर्विसेज मिल जाएंगी। वहीं गाइज यहाँ पे आपको अनलिमिटेड UPI की भी फैसिलिटी मिल जाती है। और गाइज यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप इंस्टेंट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, आपको कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में योनो SBI के साथ अकाउंट ओपन कर सकते हैं। वहीं गाइज अगर इसकी ब्रांच की बात करें तो इंडिया में कुल 25,000 ब्रांच अप्रॉक्स यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की है। वहीं गाइज अगर ATM की बात करें तो यहाँ पे 60,000 से ऊपर ATM आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का इंडिया में देखने को मिल जाएगा।
वहीं गाइस अगर बात करें, अगर यहाँ पे आप क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हो तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने आपको एक ऑलरेडी ऐप और यहाँ पे खुद का वेबसाइट बना के दिया है, जहाँ से आप क्रेडिट कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और बड़ा ही सिंपल प्रोसेस है। और गाइस यहाँ पे अगर हम बात करें डिस्काउंट ऑफर की, तो यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ के डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से आपको हर वक्त 10% अमेजन, फ्लिपकार्ट या किसी अदर शॉपिंग साइट्स पे आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। अगर गाइस हम फर्स्ट टॉपिक के ऊपर बात करें कि यहाँ पे डिजिटल प्रोडक्ट्स और यहाँ पे इसकी गाइस बैंक ओवरव्यू में सबसे बेस्ट बैंक कौन सा है, तो यहाँ पे फर्स्ट में मैं आपको फर्स्ट टॉपिक के ऊपर मैं आपको स्टेट बैंक के लिए थंब करूंगा, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारे डिजिटल प्रोडक्ट डिस्काउंट और यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसी facility State Bank of India में मिल जाती है। तो गाइज अब दूसरे टॉपिक के ऊपर बात करते हैं कि आप जो भी अपने पैसे रखेंगे वो किस बैंक में सबसे ज़्यादा सेफ रहेगा। तो गाइज मैं आपको बता दूं, ये जो दोनों बैंक है State Bank of India and Punjab National Bank, ये दोनों बैंक गवर्नमेंट बैंक है, तो इसमें आपका दोनों में पैसे आपके बिल्कुल सेफ रहेंगे, इसमें कोई आपको सोचने वाली बात नहीं है। दोनों बैंक यहाँ पे सरकार के अधीन काम करती है, तो इसमें आपका दोनों बैंक का सेम यहाँ पे कोई इशू नहीं है, ये गवर्नमेंट बैंक है। तो गाइज ये तो दूसरा टॉपिक हमारा क्लियर हो गया। अब गाइज हम तीसरे टॉपिक के ऊपर बात करते हैं कि आप अगर इस दोनों बैंक में अकाउंट खुलवाते हैं तो आपको यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट, आपको अपने जो भी आप अपने अकाउंट में पैसे रखेंगे उसके साथ बैंक आपको क्या ब्याज देगी। और साथ ही गाइज अगर हम बात करें कि अगर आप अपने अकाउंट में फिक्स डिपॉजिट अर्थात एफडी कराते हैं तो यहाँ पे आपको क्या मिलता है रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो गाइज अगर SBI की बात करें, सबसे पहले मैं SBI की बात करता हूँ, तो SBI में अगर आप नॉर्मल अपने सेविंग अकाउंट में अगर पैसे रखें, यहाँ पे आपको 2.75% का यहाँ पे आपको इंटरेस्ट रेट मिलता है। वहीं अगर हम PNB की बात करें, Punjab National Bank of India की, तो यहाँ पे आपको 3% का इंटरेस्ट आपको रेट देखने को मिल जाता है। अगर वहीं हम FD की बात करें तो आपको SBI में 4% की यहाँ पे आपको रेट देखने को मिलती है FD करने पर। वहीं आप पंजाब नेशनल बैंक में अपने पैसे को FD करते हैं, फिक्स करते हैं, तो यहाँ पे आपको अप टू 5% का इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाता है। तो अगर इंटरेस्ट रेट के कंपेयर करें तो यहाँ पे गाइज PNB bank सबसे बेस्ट निकल के आती है, क्योंकि यहाँ से गाइज ज़्यादा नहीं लेकिन SBI से ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको Punjab National Bank of India में देखने को मिल जाता है। गाइज हम बात करते हैं चौथे टॉपिक के ऊपर, जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कस्टमर रिव्यू। आप जिस भी बैंक में अपना अकाउंट खुलवाते हैं वहाँ पे आप जाते हैं तो बैंक वाले का जो भी बिहेवियर वगैरह, यहाँ पे बैंक के साथ आपका किस तरह से रिलेशनशिप होता है, बैंक एम्प्लॉय का कैसा बिहेवियर होता है, ये भी बड़ा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको इस बारे में जानना चाहिए। लेकिन कहीं अगर आप अकाउंट खुलवाने या किसी भी कारणवश अगर ब्रांच में जाते हो तो यहाँ पे जो SBI के एम्प्लॉय हैं गाइज, यहाँ पे इनकी जो बिहेवियर है हमें उतनी सही नहीं लगी है। मैं अपना पर्सनल ओपिनियन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपको भी बताइएगा अगर कुछ ऐसा होगा जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं SBI के बारे में। SBI की जो कस्टमर्स, इनकी जो ब्रांच वाले होते हैं, जो भी इनके यहाँ पे गाइस यहाँ पे जो इनके एम्प्लॉय होते हैं, जो इनके ब्रांच में जो भी आपको एम्प्लॉय दिख जाएंगे, इनका बिहेवियर आपके साथ अच्छा नहीं रहता है, जैसे कि मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ आपको शेयर कर रहा हूँ। वहीं गाइस अगर हम पंजाब नेशनल बैंक के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको कुछ बिहेवियर अच्छा मिल सकता है, क्योंकि गाइस SBI से तो बेस्ट आपको यहाँ पे जरूर मिल जाएगा। तो अगर हम कस्टमर रिव्यू के बारे में बात करें तो पंजाब नेशनल बैंक को मैं थंब करूंगा। यहाँ पे पंजाब नेशनल बैंक बेस्ट है कस्टमर रिव्यू में। यहाँ पे आपको अच्छी खासी आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए ब्रांच वगैरह से आपको यहाँ पे मिल जाएगी। गाइस लास्ट टॉपिक के ऊपर बात करते हैं, पांचवें टॉपिक के ऊपर, कि आप जिस बैंक में अपना अकाउंट खुलवाएंगे यहाँ पे आपको मिनिमम बैलेंस कितना मेंटेन करना होगा। अगर आप अपने अकाउंट में पैसे नहीं रखते हैं तो बैंक आपको कितनी चार्ज करेगी, बैंक आपसे कितने पैसे वसूलेगी। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। तो यहाँ पे गाइस अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट खुलवाते हैं तो गाइस यहाँ पे आपको जीरो बैलेंस अकाउंट की फैसिलिटी मिल जाती है। जी हाँ, यहाँ पे आपको अपने अकाउंट में एक भी रुपए रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके अकाउंट में 0 रुपये भी रहते हैं तो SBI आपको कोई चार्ज नहीं करेगी। आप बिल्कुल जीरो बैलेंस अकाउंट ऑपरेट SBI के साथ कर सकते हैं। वहीं गाइस अगर हम पंजाब नेशनल बैंक के साथ करें तो यहाँ पे गाइस सबसे पहले यहाँ पे मैं जो आपको बता रहा हूँ अकाउंट वेरिएंट, वो रेगुलर सेविंग अकाउंट का बता रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं पंजाब नेशनल की बात करें तो पंजाब नेशनल में आपको अगर आप विलेज साइड से हैं तो यहाँ पे आपको 500 रुपये मेंटेन करने होंगे। वहीं गाइस अगर आप विलेज साइड से नहीं है, आप अर्बन साइड्स में हैं, तो यहाँ पे आपको 1000 रुपीज़ मेंटेन करने होंगे। ये गाइस कुछ ज़्यादा नहीं है, ये बेसिक अमाउंट है, आप इतना मेंटेन कर सकते हैं। अब आते हैं मेरी ओपिनियन क्या है, आपको किस बैंक में अकाउंट खुलवाना चाहिए। तो गाइस यहाँ मैं SBI को ही थंब करूंगा, क्योंकि यहाँ पे SBI के काफ़ी सारे ब्रांचेज मिल जाते हैं, यहाँ पे बहुत सारे इनकी ऐप्स वगैरह मिल जाती हैं और भी यहाँ पे बहुत सारे आपको फैसिलिटी मिल जाते हैं। जैसे कि इनकी नेट बैंकिंग से आप बहुत से ऐसे काम है जैसे कि कर सकते हो, आपको कहीं पे बैंक वगैरह जाने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही यहाँ पे SBI में आपको काफ़ी क्रेडिट कार्ड, यहाँ पे आपको लोन वगैरह सब कुछ, यहाँ पे आपको सब कुछ ऑनलाइन की फैसिलिटी मिल जाती है। और एक सरकारी बैंक आपको इतनी सर्विसेज दे रही है, ये बहुत अच्छी बात है। और अगर यूँ कहे तो SBI, HDFC, ICICI जो भी बैंक प्राइवेट बैंक है उनको टक्कर कर रही है। तो अगर आप मुझसे लास्ट में ये सजेस्ट करें कि आपको किस बैंक में अकाउंट खुलवाना चाहिए तो यहाँ पे दोनों बैंक बेस्ट हैं, लेकिन अगर आप देख लीजिए यहाँ पे मुझे SBI में बस एक ही प्रॉब्लम दिखा, जो इनकी कस्टमर सपोर्ट है वो उतनी अच्छी नहीं है। तो आप खुद से जस्टिफाई कर लीजिए कि आपको किस बैंक में अकाउंट खुलवाना है। इस वीडियो को हम यहीं पर खत्म करते हैं। हमें उम्मीद है कि इस वीडियो से आपकी काफ़ी हेल्प हो पाई होगी और आप जान पाए होंगे कौन सा बैंक है सबसे बेस्ट।